Friends, welcome to my tet classes. Friends, आज हम पढ़ने वाले हैं मिट्टी। मिट्टी टॉपिक एक ऐसा टॉपिक है जो आपके फर्स्ट पेपर यानी कि पर्यावरण के लिए भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सेकंड पेपर हम देखें तो इसमें सामाजिक विज्ञान है उसके लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी कि दोनों ही के लिए ये इंपॉर्टेंट जो फर्स्ट पेपर का एग्जाम दे रहे हैं और जो सेकंड पेपर का एग्जाम दे रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने बहुत सारी मिट्टियों के बारे में पढ़ा है, लेकिन यहाँ पे हम सब मिट्टियों के नहीं बारे में पढ़ेंगे, वरन ऐसी चीजों को पढ़ेंगे, ऐसे पॉइंट्स को पढ़ेंगे जो हमारे एग्जाम के नजरिए से बहुत अच्छे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। हम पहले देखेंगे जलोढ़ मिट्टी या दोमट मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी या दोमट मिट्टी क्या है? वो मिट्टी जो नदियों द्वारा बहाकर लाई जाती है और उसे छोड़ दिया जाता है, तो वो होती है आपकी जलोढ़ मिट्टी। इसमें पॉइंट को देखते हैं, हमें क्लियर हो जाएगा। भारत की सबसे उपजाऊ मिट्टी अगर कोई है तो वह है जलोढ़ मिट्टी या दोमट मिट्टी। इसके दो नाम है, एग्जाम में आपसे कोई भी नाम दे सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे दोनों नाम दिए हैं आपको। सबसे ज्यादा उपजाऊ भारत की जो मिट्टी है वो आपकी है दोमट मिट्टी, और दोमट मिट्टी का निर्माण नदियों के अवसादों से होकर होता है। जो नदियों द्वारा जब अवसाद बहाकर लाए जाते हैं तो उसे समतल मैदान में फिर धीरे धीरे छोड़ दिया, जैसे बाढ़ की स्थिति में होता है कि बाढ़ आती है और नदियां बहुत सारी अपने साथ मट्टी बहा कर लाती है, इस मट्टी को कहीं ना कहीं वो छोड़ के आगे बढ़ जाती हैं। तो इस जो मट्टी छोड़ती है वही मट्टी आपकी जलोढ़ मिट्टी होती है और ये बहुत ही ज्यादा उपजाऊ मिट्टी होती है। फिर दिया है दोमट मिट्टी पौधों की वृद्धि के लिए सबसे अच्छी होती है और पौधों के विकास के नजरिए से देखें तो ये मिट्टी सबसे सुपरहिट होती है पौधों के लिए। अगला पॉइंट है, इस मृदा में केशकीयता का जल ग्रहण करने की क्षमता सबसे अधिक होती है। अब यहाँ पे बात होती है कि केशकीयता का जल क्या होता है। देखिए, जो हमारा मिट्टी का तेल का हम दिया जलाते हैं तो ऐसे में वो जो मिट्टी का तेल है वो किस क्रिया के माध्यम से ऊपर चढ़ता है, तो वो केशित्व के कारण ऊपर चढ़ता है। और यही कारण है, मिट्टी का भी यही रीजन है कि वो जो अपने अंदर उसके जल है वो उस जल को नीचे न जाकर वरन क्या करती है, उसे ऊपर ही अपने साथ रखती है। तो ऐसी स्थिति में ये होता है केशकीयता का जल, तो इस जल को वो हमेशा ग्रहण करती है, जिसके कारण से इसमें जो जल की मात्रा है वो भी बराबर बनी रहती है और पौधों के विकास के लिए वो काफी सहायक होती है। अगला आपका बनता है देखिए चिकनी मिट्टी। चिकनी मिट्टी को हम काली मृदा के नाम से भी जानते हैं। इस मिट्टी की खासियत क्या है? इस मिट्टी का निर्माण ज्वालामुखी के लावा बेसाल्ट चट्टानों से होता है। जो ज्वालामुखी का उद्गार होता है तो उससे जो लावा निकलता है वो धीरे चट्टान का रूप लेती है, लेकिन जब यही चट्टान वक्त के साथ धीरे धीरे अपक्षय होता है इनका, तो इस अपक्षय से बने हुआ जो बारीक कण निकलते हैं इनके द्वारा जो मिट्टी का निर्माण होता है वो चिकनी मिट्टी होती है। और ये लावा हमेशा काला होने की वजह से इस मिट्टी को काली मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये काले रंग में होती है। अगला पॉइंट है, इस मिट्टी में जल धारण करने की क्षमता सबसे अधिक होती है। और जो जल धारण करने, हमने ऊपर देखा केशकित्व के कारण पानी उसका नीचे नहीं जाता वरन ऊपर ही रहता है, लेकिन उस जल यानी कि जलोढ़ मिट्टी से भी ज्यादा अगर पानी धारण करने की क्षमता किसी में है तो वह चिकनी मिट्टी या काली मिट्टी में। और यह कपास के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी है। कपास सबसे ज्यादा जो काली मिट्टी में ही पैदा होता है।
अगला है लेटराइट मिट्टी। लेटराइट मिट्टी क्या है? लेटराइट मिट्टी का निर्माण अधिक ताप एवं अधिक वर्षा की वजह से होता है। भूमध्य रेखीय प्रदेशों में इस तरह की मिट्टी आपको ज्यादा मिलेगी क्योंकि वहां पे अधिक ताप होता है और हर रोज प्रतिदिन तीन बजे लगातार मूसलाधार बारिश होती है। और ये दूसरा पॉइंट है, लेटराइट मिट्टी में खड़, नारियल, मसालों, काजू की खेती अधिक की जाती है इस तरह की मिट्टी में। अगला है, देखिए यहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं कि चूना अथवा कैलकेरियस मृदा किसे कहते हैं। आपने इस तरह की मृदा का नाम नहीं पढ़ा होगा बुक्स में, क्योंकि काली मृदा, लाल मृदा, लेटराइट मृदा, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, बलुई मिट्टी, इसी तरह के नाम मिलते हैं, इस तरह के नाम नहीं मिलते। तो ये आपके लिए एग्जाम में नजरिए में से अच्छा है तो मैंने इसको डाल रखा है। चूना अथवा कैलकेरियम मृदा, इसमें चूने की मात्रा अधिक होती है ऐसी मृदा को। इस मिट्टी का निर्माण चूना पत्थरों के अपक्षय के द्वारा होता है, यानी कि चूना पत्थरों का जब अपरदन होता है तो ऐसी क्रिया में जो कंकर निकलते हैं उस उससे बनी हुई मिट्टी को हम चूना अथवा कैलकेरियम मृदा कहते हैं। और इसमें पोषण व ह्यूमस का अभाव होता है, इस मृदा में ह्यूमस नहीं पाते क्योंकि ये चूना पत्थरों के झरने से बने होते हैं। इसी में अगला पॉइंट देखिए दिया है कि इस मृदा में उगने वाले पौधों को कैल्सिकोल कहते हैं। यहाँ से आपका प्रश्न बन सकता है कि कैल्सिकोल पौधे किसे कहते हैं, तो ऐसे पौधों को कहते हैं जो चूना मिट्टी में पैदा होते हैं। ठीक है, आगे देखिए सलाइन एल्कली मृदा, ये कौन सी मृदा है? इसमें उगने वाले पौधों को लवणोद्भिद और हेलोफाइट कहते हैं, यानी कि एक ऐसी मृदा जिसमें लवण की मात्रा अधिक होती है वो मृदा को हम सैलाइन एल्कली मृदा कहते हैं। और इसमें जो पौधे उगते हैं उसे हम लवणोद्भिद कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं हेलोफाइट। यहाँ से आपका प्रश्न आ भी चुका है सी टेट में और हो सकता है आ भी जाए आगे, कोई कहना नहीं जा सकता, इसलिए देखिए दोनों आते हैं। हिंदी में भी आता है कि लवणोद्भिद किसे कहते हैं या सलाइकली का मृदा में उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन में आपके लवणोद्भिद, जलोद्भिद, मृदोद्भिद दे सकता है और या हो सकता है ये दे दे कि हेलोफाइट, जीरोफाइट, जीरोफाइट इस तरह के दे दे। तो आपको लवणोद्भिद और हेलोफाइट ये दोनों याद रखने हैं कि कौन से ये पौधे हैं जो लवण युक्त मृदा में उगते हैं उन्हें लवणोद्भिद या हेलोफाइट कहते हैं। तथा लवण युक्त भूमि की वनस्पति को, अब एक पेड़ तो उगेगा नहीं, वहां पे जो बहुत सारे पेड़ उगते हैं उन्हें मैंग्रोव वनस्पति कहते हैं। आप जानते हैं कि गंगा के जो हमारा डेल्टा है गंगा का, वहां पे मैंग्रोव वन यानी कि सुंदरवन, उसे सुंदरवन डेल्टा के नाम से बातें हैं, वहां पे सुंदरी नामक पेड़ होते हैं और वो किस मृदा में होते हैं, वो लवणों लवण वाली मृदा में होते हैं। इस कारण से इसे लवणोद्भिद पौधे भी कह सकते हैं और साथ ही इस पूरे जंगल को ही हम मैंग्रोव वनस्पति भी कहते हैं। ठीक है, ये आपका देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। आगे इसी में दूसरा पॉइंट दिया है, ये मृदा में जल की उपस्थिति के बावजूद भी जल का अवशोषण नहीं कर पाते। देखिए डेल्टा होने की वजह से ये मिट्टी कुछ दलदलीय होती है और समुद्र के किनारे होने की वजह से इस मिट्टी में लवण की मात्रा भी अधिक होती है, लेकिन इस मृदा में होने के बावजूद भी ये जो जल का अवशोषण नहीं कर पाती, यानी कि उतना सोखते नहीं है जल को, वरन उनकी जितनी जरूरत है उतनी सोखते हैं और यही कारण है कि वो क्या होते हैं, वो जल में सड़ते भी नहीं है ये पौधे। अगला पॉइंट दिया है, लवणोद्भिद पौधों में श्वसन मूल पाए जाते हैं, यानी कि ये दलदली मृदा में होने के कारण नीचे से ऑक्सीजन को नहीं ग्रहण पाते, क्योंकि देखिए हर पौधे को कुछ न कुछ ऐसी तत्व चाहिए होती है, हवा चाहिए होती है। जैसे हमने देखा कि कार्बन डाइऑक्साइड पौधों के लिए जरूरी है, लेकिन इनके रोम के माध्यम से भी इनको हवा चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, इनके जो जड़ है ये जड़ मृदा से बाहर निकल जाते हैं, खुत्थी नुमा कह सकते हैं कि एक छोटे छोटे इस जैसे ये मिट्टा है तो ये पौधा है आपका, तो यहाँ से ये श्वसन मूल इस रूप में ऐसे ऐसे जगह जगह निकल जाते हैं। तो ये श्वसन मूल होते हैं, सांस लेने के लिए बाहर आते हैं अपने और चीजों को पूरा लेने के लिए। तो इन्हें क्या कहते हैं, ये जो बाहर आते हैं इन्हें कहते हैं हम श्वसन मूल। और श्वसन मूल किन पौधों में पाए जाते हैं ये भी ध्यान दीजिए कि लवणोद्भिद पौधों में यानी कि हेलोफाइट पौधों में पाए जाते हैं। और इनके बीज फलों में ही अंकुरित होते हैं। अगर जो बीज है अगर ये मृदा में गिर जाएगा तो मृदा जो है वहाँ की लवण युक्त है और लवण युक्त मृदा में कोई भी बीज अंकुरित नहीं होता। इसलिए नेचर की ये बनावट है कि इसका जो बीज है वो फल के अंदर ही अंकुरित हो जाता है और तदुपरांत ही वो जमीन पर गिरता है और पौधा बनता है। और कहा रहा है कि इस घटना को, उसके बीज को फल में ही अंकुरित होने की घटना को जरायुज अंकुरण कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जरायुज अंकुरण भी एक इंपॉर्टेंट पर ये उत्पत्ति के आधार पर, इस उत्पत्ति के आधार पर भी चार पांच तरीके हैं, मैं उसको अलग वीडियो में दूंगी। फिलहाल तो आप ये ये जान लीजिए कि जो इन बीजों का जो फलों में अंकुरित हो जाते हैं इन बीजों को जरायुज अंकुरण कहते हैं। अगला पॉइंट है बलुई मृदा। देखिए बलुई मृदा कौन सी है, ये मृदा आपको राजस्थान वाले क्षेत्र में पाई जाती है। इस मृदा में पचासी प्रतिशत बालू होता है और पंद्रह प्रतिशत चिकनी या काली मिट्टी का अंश पाया जाता है और इस कारण इसमें वहां पे जो पौधे होते हैं बहुत ही कम मात्रा में पाए जाते हैं। अब बलुई मृदा में मरुद्भिद पौधे होते हैं क्योंकि मरुस्थलीय क्षेत्र में होता है तो ऐसी कंडीशन में उन पौधों को मरुद्भिद कहते हैं और इन्हें जीरो फाइट, जीरो फाइट क्योंकि इन्हें फाइट नहीं करता बना, तो यहाँ पे दिया है कि जीरो फाइट कहते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि बलुई मृदा में जो पौधे उगते हैं उसे मरुद्भिद या फिर जीरो फाइट कहते हैं। अब देखिए कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिए हैं आपकी एग्जाम के नजरिए से। दिया है कि मृदा में अम्लता कम करने के लिए क्या मिलाया जाता है। अगर मृदा अम्लीय हो तो उसको कम करना हो, क्योंकि ऐसी कंडीशन में क्या है पौधे उसमें अच्छा विकास नहीं करेंगे, तो पौधों के विकास के लिए हमें उसको कुछ डालना पड़ेगा। तो क्या डालेंगे, डोलोमाइट एक पत्थर होता है और चूना पत्थर, इन दोनों का मिश्रण हम अगर इस मृदा में मिला दें तो अम्लता कम हो जाएगी। अगला पॉइंट है नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु। हमने सहभागिता में पढ़ा था कि पौधे की जड़ों में नाइट्रोजन युक्त जीवाणु रहते हैं, तो वो कौन से जीवाणु रहते हैं स्थिरीकरण करते हैं, वो तो एजोटोबैक्टर होते हैं जो नाइट्रोजन को रोकते हैं। अगला पॉइंट है हरी खाद किसे कहते हैं। हरी खाद अगर आपने खेतों को कभी देखा होगा या जाना होगा तो आपने देखा होगा कि जो सनई है, ढांचा है, उड़द मूंग, ये ऐसी फसलें हैं जिन्हें उगाया जाता है। और जो सनई और ढांचा, उड़द मूंग तो एक फीट से ऊपर होते ही नहीं है, जो, जो सनई ढांचा ये पांच पांच फीट के होते हैं। जब ये ढाई से दो फीट के होते हैं तो इन्हें फिर खेतों में ही जोत दिया जाता है, फिर से उन पौधों को ही उसी में सड़ाने के लिए जोत दिया जाता है और ये पौधे सड़कर फिर ना क्या होता है मिट्टी के लिए खाद का काम करते हैं। उड़द मूंग के लिए भी यही होता है कि जब वो पौधे कुछ बड़े हो जाते हैं तो उन्हें उन्हीं में फिर खेतों में जोत दिया जाता है ताकि वो हरी घास के रूप में, हरी खाद के रूप में कन्वर्ट हो जाए। आगे अगला लास्ट पॉइंट हमने लिया है यहाँ पे मृदा में उपस्थित जल की कुल मात्रा को कहते हैं, यानी कि जो मिट्टी है अगर उसमें जो जल की मात्रा है उसको क्या कहते हैं, तो उसको होलार्ड कहते हैं। जल में उपस्थित, मृदा में उपस्थित जो जल की मात्रा है उसे हम होलार्ड कहते हैं। तो ये पॉइंट हमारा आज समाप्त होता है। फ्रेंड आपको कैसा लगा ये वीडियो एक बार हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मैं एक लास्ट में बता दूं आपको, ये जो हमने मिट्टी लिया है ये आपके फर्स्ट और सेकंड दोनों ही पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इस, इसे आप इग्नोर मत कीजिएगा, जरूर पढ़िएगा और अपने कमेंट्स को मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये टॉपिक कैसा लगा। तो फ्रेंड्स अगली वीडियो में आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।